Microsoft Excel में word file word document कैसे add करें कैसे डाले आये जाते हैं सबसे पहले यहाँ पर ribbon में आना है और ribbon में आपको insert को option दिखाई देगा क्लिक करें अब यहाँ पर आपको text के option में जाना है object पर यहाँ पर क्लिक करें create from file इस पर क्लिक करें browse में जाए अब जहाँ पर भी आपने वह word document रखा है चाहाँ डेक्सटॉप में डाउलोड फोल्डर में या जहाँ पर भी वहाँ चले जाए तो मैंने रखा है word document यहाँ पर आ जाएगा ठीक है अब अगर आप अगर आप excel के बाहर क्लिक करेंगे यहाँ पर excel के सब जो भी option से वह आ जाएं गे और अगर आप यह world document पर क्लिक करेंगे word की जो भी option होते हैं आपको वह देखने मिल जाएंगे आप देख सकते हैं